Hello everyone, welcome to True IAS and PCS. Modern Indian history की डिस्कशन को our pasts - iii यानी कि जो एट्थ क्लास की हमारी जो NCERT है उसके चैप्टर 2 को हम लोग प्रोसीड करते हैं, स्टार्ट करते हैं। और चैप्टर का नाम है From Trade To Territory। East India Company अपनी जड़ें जो है वो गहरी करेगी और जो एक व्यापारियों की फॉर्म में हमारे देश में लुटेरे बनकर आए थे, अब वो सत्ता पे काबिज हो जाएंगे और यहाँ के लोगों का इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली अलग-अलग प्रकार से शोषण करेंगे। तो देखते हैं कि इनकी पूरी रणनीति क्या थी, इनकी साइकोलॉजी क्या थी, इनका एटीट्यूड क्या था कि ब्रिटेन से इंडिया तक, इंडिया तक की इनकी जर्नी रही कैसी। क्या ये पहली ऐसी पावर थी या इनसे पहले और भी आई जिन्होंने, जिन्होंने इंडिया पे, अ, कब्जा करने का सोचा या फिर इंडिया से मैक्सिमम बेनिफिट एक्सट्रैक्ट करने का सोचा। उस टाइम पर भारत में ऐसा क्या था कि इनको, अ, जो है सत्ता मिल गई या सत्ता इन्होंने, अ, क्या कहते हैं छीन ली। क्योंकि भारत का इतिहास तो हम लोग मध्यकालीन भारत से अगर देखें तो हमें तो बहुत खतरनाक रूलर्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। दिल्ली सल्तनत की डायनेस्टीज मिलती है जिसके अंदर हमें, अ, स्लेव डायनेस्टी, खिलजी, तुगलक, लोदी ये सारे मिलते हैं। उसके बाद हमें मुगल एम्पायर मिलता है जिसका इतना लंबा शासन रहता है, बाबर से लेकर औरंगजेब तक। तो ऐसा क्या हो गया कि इत-, गोरों को जो कि सिर्फ व्यापारी बनकर, ट्रेडर्स बनकर आए थे, भारत में एडमिनिस्ट्रेशन की पावर इनको मिली कैसे, और पूरी कंट्री में इन्होंने लोकल रूलर्स को हरा हरा कर पूरी कंट्री के ऊपर कश्मीर से कन्याकुमारी, गुजरात से अरुणाचल कब्जा कैसे कर लिया, काइंड ऑफ कंट्री के मेजर पार्ट पे। तो वो इस चैप्टर में आप जानोगे। तो जिसको कोई भी नॉलेज नहीं है modern Indian history की, उसको भी ये चैप्टर काफ़ी अच्छा लगेगा, मजे आएंगे उसको, ठीक है। तो देखो, अगर हम लोग मुगल रूलर्स की बात करें ना, तो मुगल रूलर्स की क्रोनोलॉजी होती है, मैं आपको बताता रहता हूं हमेशा ये। भाज सा, भाज सा का मतलब है बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। इसका मतलब ये नहीं है कि औरंगजेब पर आने के बाद परिवार जो है वो मिट जाता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग मौर्यन एम्पायर में क्या कहते हैं जनरली, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार और अशोक। अब अशोक लास्ट पावरफुल रूलर था, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसके बाद इसके कोई बेटे नहीं थे, कोई इसकी संतान नहीं थी। सेम चीज तो यहां पर है क्या, मुगल एम, मुगल रूलर्स में से अगर हम लोग पावरफुल रूलर्स की बात करें तो औरंगजेब हम ऐसा कह सकते हैं, he was the last powerful ruler. इसने कंट्री के वेरियस पार्ट्स में अपना कंट्रोल स्टैब्लिश करा था, जिसको हम आज के टाइम में जिसको इंडिया बोलते हैं, उसका काफ़ी सारा एरिया इसके टाइम पर इसके अंडर था। इसकी मृत्यु के बाद 1707 में बड़े सारे जो मुगल गवर्नर थे, जो सूबेदार थे और बड़े-बड़े जो जमींदार थे, उन्होंने अपनी अथॉरिटी को एजर्ट करना शुरू करा और रीजनल किंगडम उन्होंने बनाना शुरू करा। यानी कि प्योर फॉर्म में हम ये बोल सकते हैं कि औरंगजेब की डेथ के बाद लोग समझ गए थे कि इनके खानदान में सब बिना गुठली के आम ही हैं, अब कोई इतना पावरफुल नहीं है कि जो हमें दबा सके। तो बगावत प्योर फॉर्म में शुरू हो गई थी, रेबेलियस एंड रिवोल्टिंग बिहेवियर शुरू हो गया था। एंड जिस जिस रीजन को, जिस जिस जगह को, किंगडम को इसने सब्जुगेट करके अपने अंडर शामिल करा हुआ था मुगल एम्पायर के अंडर, वो उन्होंने अब अपनी इंडिपेंडेंस एजर्ट करना शुरू कर दी थी। और आप ये कह सकते हो रीजनल किंगडम्स जो थे वो इंडिपेंडेंट बनकर उभर गए थे। ये जो चीज़ है ना कि रीजनल किंगडम्स इंडिपेंडेंट बन गए थे औरंगजेब की डेथ के बाद, मेडिवल इंडिया जो हमारी सेवेंथ क्लास की NCERT है, वहां तक अभी तक हम पहुंचे नहीं है उस चैप्टर में। लास्ट जो उसका चैप्टर है rise of regional kingdoms in medieval India, और जो क्लैश करता है modern india की स्टार्टिंग के साथ, तो वहां पर हम इस चीज को पढ़ेंगे, वहां पर पढ़ेंगे हम इसको। ये तो आपको एक जिस्ट बता रहा है अंग्रेजों के आने से पहले का एक थोड़ा सा बस आपको ये बता रहा है कि ये सारा जो घटनाक्रम चल रहा था ये कहीं ना कहीं संकेत था कि भारत पर अब किसी की बुरी नजर आ पड़ी है, क्योंकि भारत की रक्षा करने के लिए अब कोई ऐसा पर्सन नहीं रह गया जो उसके पॉलिटिकल फ्रंटियर्स को बचा सके। तो अब जिस जैसे धीरे धीरे वक्त आगे बीतता रहा, रीजनल जो पावरफुल किंगडम्स थे वो जो रीजनल किंगडम्स थे वो पावरफुल बनते चले गए और वो अपनी इंडिपेंडेंस और अथॉरिटी को क्लेम करना उन्होंने शुरू कर दिया कंट्री के वेरियस पार्ट्स में, जो अभी तक सब्जुगेट करके रखे हुए थे मुगल एम्परर्स ने। दिल्ली, जहां से दिल्ली सल्तनत से लेकर या फिर दिल्ली सल्तनत से भी ना लेकर हम ये कहते हैं कि जैसे जो तोमर रूलर्स थे, तोमर रूलर से लेकर मुगल एम्पायर तक दिल्ली जो एक सेंट्रलाइज पावर स्टेटस सिंबल जो था, अब वो इतना इफेक्टिव सेंटर ऑफ पावर नहीं रह गया था पहले की तरह। जैसे ही सेकेंड हाफ ऑफ द अठारहवीं सेंचुरी आता है, एटीन सेंचुरी आता है, नई पावर एक हमें देखने को मिलती है इन सब के बीच, वो थी ब्रिटिश पावर। शुरू शुरू में ब्रिटिशर्स एक छोटी व्यापारी कंपनी की फॉर्म में आए थे, ट्रेडिंग कंपनी की फॉर्म में आए थे, और जब उनको ना ये चीज बोली भी जाती थी ना उनके सीनियर्स के थ्रू, या फिर इंग्लैंड से जब उनको फरमान आता था या पार्लियामेंटेरियंस प्रेशराइज करते थे, जैसा कि हमने लक्ष्मीकांत में देखा था प्रीवियस चैप्टर में, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स इनको पूरे के पूरे कंट्रोल करते थे और इनकी गवर्निंग बॉडी थी board of control and court of directors. वो जब बोलते भी थे कि तुम तो इतने काबिल हो तो जिस रीजन में तुम ऑपरेट कर रहे हो टेरिटरीज को तुम ऑक्यूपाई कर लो, लेकिन ये सारे के सारे लोग ब्रिटेन के प्राइवेट लोग थे, जो कि मैंने आपको बताया था रिटायरमेंट से पहले इतना पैसा इतना पाउंड जोड़कर जाना चाहते थे कि हमारी सात पुश्ते बैठकर खाएं। तो उनको लगा भाई या टेरिटरीज एक्वायर करने का कोई मतलब नहीं है, पराये देश आए हुए हैं, किसी को फालतू में दुश्मन वुश्मन बना लिया, मर्डर मर्डर और हो जाएगा, फालतू में लौट भी नहीं पाएंगे, ये सारी संपत्ति यहीं की यहीं धरी रह जाएगी। इससे बढ़िया है कि व्यापारी बनकर इकोनॉमिक एक्टिविटी प्योर बिजनेस करने आए तो बिजनेस ही करके रहो। फॉर एग्जाम्पल ये वही वाली बात है कि अडानी और अंबानी से कोई ये बोले कि आपके पास है तो इतना पैसा और politics money and muscle power का गेम है, तो आप पैसा खर्च करना और राजनीति में आ जाओ, तो वो कहते हैं कि नहीं यार, हमें किसी से पंगेबाजी और ये दुश्मनी वगैरह नहीं करनी है, हम अपने बिजनेस में और इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में खुश हैं। यही इनका रवैया। तो शुरू शुरू में they were reluctant to acquire territories, लेकिन जब ये शुरू शुरू में इतने रिलेक्टेंट थे, और हम इसके इंसिडेंसेस भी पढ़ेंगे चैप्टर के अंदर कि कहाँ कहाँ इन्होंने मना करा कि नहीं हम नहीं कंट्रोल करना चाहते टेरिटरीज को, तो बिल्कुल कंट्रोल नहीं करना चाहते, हम इकोनॉमिक पावर बनकर रहना चाहते हैं, पॉलिटिकल पावर नहीं। लेकिन फिर इन्होंने पूरे के पूरे हिंदुस्तान पर कब्जा कैसे कर लिया इतना बड़ा ब्रिटिश साम्राज्य बनाकर। बाद में तो सारी टेरिटरीज को हम लोग British Indian territories, British Indian regions, British Indian kingdoms, हर किसी का ब्रिटिश ब्रिटिश वर्ड लगा हुआ, ये कैसे? तो देखो स्टार्ट करते हैं अब अपनी कहानी। औरंगजेब की मृत्यु के बाद, जैसा कि मैंने आपको ऊपर बताया, कोई भी पावरफुल मुगल एम्परर नहीं रह गया था, सारे के सारे, सिर्फ औरंगजेब ही रियल सुल्तान था, बाकी तो सब गुठली के आम थे। बट मुगल एम्परर्स फिर भी सिंबॉलिकली इंपॉर्टेंट थे। औरंगजेब की मृत्यु के बाद भी अगर कोई हमसे पूछे कि अंग्रेजों के आने से पहले भारत पर कौन सा रूल चल रहा था, तो मुसलमानों का शासन चल रहा था, क्योंकि इसके खानदान वाले अभी भी दिल्ली पे काबिज थे, लाल किले में रहते थे, रेड फोर्ट में रहते थे जो दिल्ली में है, दिल्ली छह में है। दिल्ली छह मतलब पुरानी दिल्ली, चांदनी चौक वाली दिल्ली। इनफैक्ट जब रिवोल्ट ऑफ 1857 हुआ था तो उस टाइम पर, उस टाइम पर बहादुर शाह जफर को लोगों ने अपना लीडर चुना था। और आप लोगों, आप लोगों में से जो भी Modern Indian History पढ़ चुका है तो आपको पता भी होगा कि म्यूटिनियर्स और जिन्होंने रेबल करा था वो दिल्ली तक गए थे इससे मिलने के, सपोर्ट दे दो सर जी। और ये जानते थे कि खुद भी परेशान है ये, लेकिन इसने ये बोला था ना कि यार देखो ले लो सपोर्ट, देख लो, मतलब वो करके पावरलेस था। अगर पुराने रूलर्स होते ना इसके खानदान वाले, औरंगजेब वगैरह, तो वो ऐसी दबी दबी आवाज में बात नहीं करते, लेकिन इसने दबी दबी आवाज में बात करी थी। और एक बारी जहां पर ये रिवोल्ट खत्म हुआ, जहां पर ये एक बारी रिवोल्ट खत्म हुआ तो हुआ क्या, अंग्रेजों ने जब षड्यंत्र किसने रखा था ऐसे बंदों को ढूंढना स्टार्ट करा, तो ये पता लगा कि भारत के सुल्तान, हिंदुस्तान के सुल्तान बहादुर शाह जफर ने भी पूरा पूरा सपोर्ट दिया था और तुम्हें नहीं देना चाहिए था।
दाढ़ी खींच कर इसकी, दाढ़ी पकड़ कर इसकी खींचते हुए अंग्रेज लेकर गए थे और इसकी बीवी ने रहम की भीख मांगी थी कि छोड़ दो। तुम्हें लगता है कि मुगल एम्परर में अकबर के टाइम पे कोई अकबर के साथ ऐसा कर सकता था या औरंगजेब के टाइम पर कोई ऐसा कर सकता था, या हुमायूं भी, चलो मैंने माना कि इधर, इधर, इधर से उधर भागता रहा, कि हुमायूं को कोई दाढ़ी पकड़कर खींचकर घर से लेकर जा सकता था, और वो भी कोई बाहर से चला हुआ रूलर। और जोधा फॉर एग्जाम्पल सोचो जरा पैर पड़ रही है किसी के, और इसके बेटों को, ताकि कोई आगे वंश ही ना बढ़ पाए, कोई मगर कोई मगजमारी अंग्रेजों को चाहिए ही नहीं थी, इसको गोली मार दी गई थी। और बहादुर शाह जफर को एग्जाइल कर दिया गया था रंगून, रंगून, पेरिस, रंगून, बर्मा, आज के टाइम में जिसको म्यांमार बोलते हैं। अब मैं एक फ़ोटो भी दिखाता हूँ, मैं हमेशा ना इससे ही देखता हूँ। ये, ये देखो, ये फ़ोटो अक्सर शेयर करी जाती है, यही मैं आपको बता रहा था। दाढ़ी खींच कर इसको लेकर गए थे अंग्रेज, और इसकी बीवी ये देखो कदमों पे गिरी हुई, कदमों पे गिरी हुई। और इसकी एक फ़ोटो भी है, रियल फ़ोटो, पता नहीं कहाँ है, हुक्का पीते चिल्लम पीते हुए कहीं है, ये रही, ये रही। बाकी सबकी तो कार्टूनिश फोटो है ना, ये थोड़ी सी अंग्रेज़ों के टाइम की फोटो ये। तो इंसान को उतना ही उड़ना चाहिए जितना उसमें दम हो कि जब वो वहाँ से नीचे गिरेगा तो उसकी रीढ़ की हड्डी ना टूटे और वो अपाहिज ना बने। ये कैसा रूलर था कैसा नहीं था, we are not concerned about it, लेकिन खानदान के कर्मों की सज़ा तो काट काटनी पड़ी इसको। और जितना इनको अपने आप अपने ऊपर अपने इनको गर्व था, और खानदान की सज़ा भी ऐसी कि औरंगज़ेब ने बहुत अत्याचार करे थे, उसकी सज़ा इसको काटनी पड़ी। ठीक है, जवानी में कुछ ये इसकी जवानी टाइप ऑफ, मतलब जब ये पावरफुल था तो ये इसके कुछ फोटोग्राफ है एंड ओरिजिनल फोटो इसकी ये रही। ठीक है, अंग्रेज़ों ने इसे मार दिया था, इसके बच्चों को भी मार दिया था, इसको तो एग्जाइल कर दिया था और इसके बच्चों को मार दिया गया था। अब क्या हो गया, अब एक बात बताओ, जब पावर स्टेटस ही खो गया, जब पावर स्टेटस और पावर सिंबल ही खो गया, ये लुप्त हो गया भारत से। म्यूटिनियर सपोर्ट मांगने गए थे क्योंकि दिल्ली का सुल्तान, ये हिंदुस्तान का सुल्तान था, काइंड ऑफ हम ये कह सकते हैं कि सेंट्रलाइज्ड रूलर था पूरे हिंदुस्तान का उस टाइम पर। अब लेकिन कोई भी सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी हमारे देश में नहीं रह गई थी, कोई भी। हालांकि इससे पहले हम और स्टोरी जानने वाले हैं, तो ये तो थोड़ा सा हम फास्ट फॉरवर्ड आ गए हैं डायरेक्टली रिवोल्ट ऑफ 1857 और बहादुर शाह जफर को या मुगल एम्पायर को पूरा खत्म करने की ऊपर बात यहाँ पर आ गई है पूरी की पूरी। लेकिन जो पुराना इतिहास है कि ये आए कैसे ईस्ट इंडिया कंपनी की फॉर्म में, इसको हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। लेकिन आप यहाँ पर आइडियोलॉजी समझने की बात करो, जब पावर स्टेटस पावर सिंबलिक हो गया तो अब इनके लिए रूल करना बहुत आसान था, बहुत आसान था। अब यहां पर इन्होंने जो सजा दी ना, ये वाली बात तो यहां पर कर दी जाती है। लक्ष्मीकांत क्या कहती है कि डायरेक्टली रिवोल्ट ऑफ 1857 के बाद क्राउन रूल, जैसे मतलब बहुत अच्छे थे, जैसे कुछ हुआ ही नहीं इतना बड़ा तो कि हाँ जी रिवोल्ट ऑफ 1857 हुआ और हम तो क्राउन रूल ले आए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1858 उसके बाद ले आए, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी को हटाकर जो है डायरेक्टली जो क्वीन की पर, या मोनार्की की जो परछाई है वो हिंदुस्तान में रूल करेगा वाइसरॉय की फॉर्म में। लेकिन वो ये भी तो नहीं बताती है, वो एनसीआर जो ये लक्ष्मीकांत का जो पहले चैप्टर है वो ये भी तो नहीं बताता है हमें कि सजा कैसे दी गई थी। क्राउन रूल ऐसे ही नहीं आ गया था, बैकग्राउंड में बहुत कुछ चल रहा था, जैसे ये खत्म ही कर दिया मुगल एम्पायर पूरा का पूरा, मिटाई दिया इसका नामो निशान। ईस्ट इंडिया कंपनी ईस्ट से आती है। कई लोग पूछते हैं ये, और ये वाली बात आपको जाननी भी चाहिए, छोटे छोटे बच्चों का सवाल कि फॉर एग्जांपल आपसे कोई पूछे कि भैया भैया दीदी दीदी इसको ईस्ट इंडिया कंपनी को बोलते हैं, कंपनी तो समझ में आता है, ईस्ट क्यों? देखो ब्रिटेन यहां पर जो कि एक आइलैंड कंट्री है, इंडिया यहां पर, लोकेशन को डिवाइड करें कर, इस दिशा को बोलते हैं नॉर्थ, इसको बोलते हैं ईस्ट। ये अगर नॉर्थ में है तो ये इसके ईस्ट में ही तो है। बात समझ में आ गई? छोटी सी बात थी, तीस सेकंड की, लेकिन हमेशा के लिए क्लियर हो गया, क्योंकि ये इसके ईस्ट साइड पर लोकेटेड थे, इसलिए नाम आते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी। ओके, तो हुआ क्या, लक्ष्मीकांत की पहली लाइन 1600 के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी ने चार्टर लिया था from ruler of England Queen Elizabeth one. ये पूरी कहानी हम जानते हैं लक्ष्मीकांत से ऑलरेडी, अब तो जानते हो एटलीस्ट।
और मैंने बताया था ये चार्टर और भी कंपनीज क्लेम कर रही थी। फॉर एग्जांपल जैसे बिडिंग प्रोसेस होता है, जैसे वेलकम में वो पेंटिंग बिकवाता है, मैंने बोला था ना, ऑक्शन होता है जैसे, लेकिन सोल राइट इसको मिल गया। चार्टर का मतलब मैंने बोला था आपको, पूरा लक्ष्मीकांत में मैं समझा चुका हूँ। सोल राइट सिर्फ और कोई नहीं चल सकता फिर भारत उस टाइम पर, जब तक इनके पास वो है लीज है, फॉर एग्जाम्पल कि 25 साल तक तुम ही वहां रहोगे, 40 साल तक रहोगे, 10 साल तक रहोगे। और यहाँ पर देखो लक्ष्मीकांत जो एक्सप्लेन, देखो लक्ष्मीकांत ने कॉपी पेस्ट तो यहाँ से कर लिया, अब लोग पढ़ते ही नहीं NCERT, तो उनको पता ही नहीं लक्ष्मीकांत को अपने मन से थोड़ी ना बुक लेके जा रहा है। लक्ष्मीकांत ने लाइन यहीं से उठा ली, लेकिन लक्ष्मीकांत ने एक्सप्लेन नहीं करा कि चार्टर का मतलब क्या होता है। ये करेगी एक्सप्लेन आपको, और वो चीज़ हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। देखो अभी ये लाइन देखना कितनी ईजी आपके लिए। दिस मीन दैट कोई और अन्य ट्रेडिंग ग्रुप या ट्रेडिंग कंपनी इंग्लैंड से आ नहीं सकता भारत ईस्ट इंडिया कंपनी दूसरी बनाकर। ईस्ट इंडिया कंपनी एक ही होगी, ईस्ट इंडिया कंपनी 2.0, 3.0, 4.0 ऐसी कुछ नहीं होगी, एक ही होगी जो ब्रिटेन से चली आई है। विद दिस चार्टर अब जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, अब उसने सी रूट का सहारा लिया और ओशंस के थ्रू वेंचर करते हुए इन्होंने नए नए लैंड देखना शुरू करे, नए नए लैंड देखना शुरू करे। ये जो चार्टर था एक्चुअली चार्टर इस बात के लिए भी था, एक बात और सुन लो ध्यान से, मैंने शायद आपको लक्ष्मीकांत वाली बात बताई नहीं, क्वीन एलिजाबेथ वन ने दिया था। अब क्योंकि हम इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हैं तो जनरली हम इंडिया इंडिया की बातें करते रहते हैं। ये चार्टर इसलिए था कि ब्रिटेन से बाहर कौन निकलेगा, यानी कि इस कंट्री से बाहर निकलकर विश्व में कहीं पर भी चले जाओ, यहाँ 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 व्यापार करना है बस। और व्यापार इस प्रकार से करना है कि क्वीन के साथ जो भी रकम सीमा जो तय हुए है, रकम सीमा जो भी तय हुई है हाथ मिलाकर क्वीन से कि इतनी तो हम आपको पूरा फिक्स अमाउंट एक पहुंचाएंगे ही पहुंचाएंगे, इतना तो पक्का हम आपको प्रॉमिस कर रहे हैं हाथ मिलाकर कि इतना तो हम पहुंचाएंगे ही पहुंचाएंगे। तो क्वीन ने बोला जाओ, जा सिमरन जा, भाग जाओ, जहां जाना है जा। लेकिन फिर सिमरन मुड़कर आई और उसने ये भी बोला क्वीन से, यहां पर सिमरन ईस्ट इंडिया कंपनी को मैं बोल रहा हूँ, ऐसा मत सोचना सिमरन कोई पर्सन था या कोई मोनार्क था, कि ये बोला कि मैडम यार फिर पीछे से और भी कंपनी आ गई और एक ही जगह पर अगर हम दो लोग हैं तो फिर आ, ये कैसे हो पाएगा, फिर तो ऐसे काम ही नहीं बन पाएगा, आपका रेवेन्यू मारा जाएगा। तो क्वीन ने बोला ये चार्टर की कॉपी सिर्फ एक ही है, इसकी फोटो कॉपी नहीं होगी। कहने का मतलब क्या है, चार्टर राइट तुम्हें मिला है तो अगर तुम तय सीमा की रकम तुम नहीं दे पाए ना हमें, तो हम किसी और को चार्टर दे देंगे, लेकिन अगर तुमने दिया तो हम प्रॉमिस तुम्हें ये करते हैं कि कोई भी अन्य कंपनी हम ब्रिटेन की सीमाओं से उसको बाहर नहीं जाने देंगे समुद्र में इस चीज़ का वेंचर करने के लिए, मनोरंजन करने के लिए कि नई नई ज़मीन, नई नई भूमियां ढूंढना और वहां पर जाकर व्यापार करना। हमें रेवेन्यू से मतलब है, तुमने बोला ना तुम ला कर दोगे तो चलो 25 साल के लिए हम तुम पे भरोसा करके देखते हैं।
क्या चार्टर की आइडियोलॉजी आपको समझ में आई? चार्टर कितना पावरफुल टूल था ये समझ में आया? और ये एमपीपीएससी के अंदर क्वेश्चन बन सकता है। What was the significance of British charter for the East India Company to rule India? What was the significance of British charter for the East India Company to rule India या फिर Asian and African continents? Okay, तो इस चार्टर के बाद नए नए कंपनी ने लैंड ढूंढना स्टार्ट करे। इनकी सबसे सिंपल आइडियोलॉजी क्या रहती थी? To buy goods at a cheap price और यूरोप वापस लेकर जाना उनको और हायर प्राइसेस पे सेल करना, ठीक है, उनको सेल करना। जब हम इंडियन इकोनॉमी पढ़ेंगे उधर एक वर्ड आएगा, एक वर्ड आएगा, क्या वर्ड है वो? ये वर्ड याद रखना, सिस्टमैटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। ये वर्ड यहां पर भी ठूस कर आ जा रहा Modern Indian History में, सिस्टमैटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। जब भी अंग्रेजों के बारे में कुछ लिखो, जब भी अंग्रेजों के बारे में कुछ लिखो, क्या ये सिस्टमैटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन? इन्होंने करा क्या, भारत से वही सेम चीज, यही जो चीज लिखी हुई है ना यहां पर, इन्होंने इंडिया, इंडिया से रॉ मटेरियल ये उठाते थे, रॉ मटेरियल इन्होंने इंडिया से पिक करे, खरीदे बहुत ही सस्ते दामों पे, वेरी वेरी चीप प्राइसेस। ध्यान से सुनना इसका प्रोसेस सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन क्या था। जब ये जब ये भारत में आ गए तो भारत में क्या करते थे 19वीं 20वीं शताब्दी के आसपास, रॉ मटेरियल्स यहाँ थे बहुत चीप रेट पे खरीदे, उसको ले गए उसके बाद इंग्लैंड या यूके जो मर्जी कह लो, उधर जाकर उसके फिनिश गुड्स बनाए, इन रॉ मटेरियल्स का यूज करके फिनिश प्रोडक्ट्स फिनिश गुड्स बनाए। अब यहां पर क्या लिखा हुआ है कि यूरोप में जाकर हायर प्राइसेस पे सेल करना ना, यूरोप में जाकर नहीं, कुछ तो चलो यूरोपियन कंट्रीज दूसरी कंट्रीज चले जाएंगे, यूरोप का मतलब ये नहीं है कि खुद की कंट्री में जाकर बेचने लग जाएंगे, दूसरी कंट्री में बेच देना उनको हायर प्राइसेस पर फिनिश गुड प्रोडक्ट बनाने के बाद, और प्लस दोबारा इंडिया उसको लेकर आना उन फिनिश गुड्स को, और इंडियंस को रॉ मटेरियल सस्ते रेट पे खरीदा था लेकिन ये फिनिश प्रोडक्ट्स को बहुत हायर प्राइसेस पर बेचना। तो यहां से मतलब काइंड ऑफ इनकी रणनीति क्या थी, मार्जिन ज्यादा से ज्यादा निकालना। और सिस्टमैटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए दो पॉइंट्स होते हैं। India was reduced to the status of number one, systematic deindustrialisation का मतलब ये होता है India was reduced to the status of number one, India became importer of finish goods from Britain, and number two, India became exporter of raw materials to Britain. और इसने हमारी इकोनॉमी को इस पॉलिसी ने ड्रेन कर दिया था, ड्रेन कर दिया था। हम पूरी Modern Indian History पढ़ लेते हैं, सब कुछ पढ़ लेते हैं, लेकिन इनके लिए जो टर्म्स यूज होती है ना, जैसे अब जैसे मैंने आप आज, आज आपको एक टर्म दी, अब पेपर में एक बात बताओ जरा, ये लिख कर आओगे अभिषेक तो ये अच्छी नहीं लगेगी, जरा बताना कि इनका मतलब ये जो करते थे मार्जिन अपना निकालना, मार्जिन लिख कर आए या फिर ये लिख कर आए तो ये ज़्यादा बेटर नहीं है सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। और अब एक चाहो तो क्वेश्चन लिख लो इसमें, यहाँ पर मैं क्वेश्चंस भी यहाँ पर कुछ कुछ लिखवा दूँगा जिन जिन मुझे NCERT में इंपॉर्टेंट लगता है। एमपीपीएससी में तो ये क्वेश्चन आ ही सकता है। How did the policy of systematic deindustrialisation, लिख लो इसको, how did the policy of systematic deindustrialisation resulted in the ruin of Indian economy? How did the policy of systematic deindustrialization resulted in the ruin of बर्बादी, R U I N, ruin of Indian economy? How did the policy of systematic deindustrialization resulted in the ruin of Indian economy? लिख लिया, ठीक है। अब यहां पर सबसे बड़ी बात, रिलैक्सिंग बात क्या थी कि कंपनी ये सब कुछ जल्दी जल्दी कर कैसे पाई? कंपनी इसलिए कर पाई क्योंकि चार्टर की वजह से जो कंपनी को, कंपनी को जो एक साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन मिल गई थी कि उनको किसी भी प्रकार का डर नहीं था, कंपटीशन का डर नहीं था फ्रॉम अदर ट्रेडिंग कंपनीज। अब ये सारे कॉज, ये सारे फैक्टर्स हैं। How did company, how did company established itself as a major trading power in India in its initial days? इसका, इसका को, इसका आंसर है ये कि ये सारी चीजें कंपनी करके से पाई। सबसे पहले तो आप ये लिखोगे कि क्वीन के चार्टर की मिलने की, मिलने की वजह से। उसी से आप दूसरा पॉइंट ये डिराइव करोगे अपने आंसर के अंदर कि इनको डर नहीं था कंपटीशन का कि कोई और तो आ ही नहीं सकता ब्रिटेन से, कोई और तो आ ही नहीं सकता ब्रिटेन से।
लेकिन ब्रिटेन से नहीं आ सकता, लेकिन दूसरी कंट्री क्या, दूसरी कंट्री से कैसे रोकोगे आने से, बताओ? ब्रिटेन से तो चलो फरमान पास नहीं होगा, फरमान नहीं मिलेगा उनको, परमिशन नहीं मिलेगी, ठीक है, दूसरी कंट्री से कैसे रोकोगे? इसलिए जब ये भारत आते हैं ना, अब बताओ उनको कौन-कौन फेस करने को मिलता है, कौन-कौन सी कंपनी होती है? पोर्चुगीज होते हैं, फ्रेंच होते हैं, डच होते हैं, अरब ट्रेडर्स होते हैं, बहुत बहुत सारे लोग होते हैं, होते कि नहीं होते हैं बताओ? लेकिन उनसे फिर ये जो हैं ये भिड़ जाते हैं, उनसे तो भिड़ जाते हैं और हरा देते हैं। इसलिए फिर हम ये कह सकते हैं, इसलिए फिर हम ये कह सकते हैं कि ये इकोनॉमिक पावर के साथ साथ जब इनको रियलाइज हुआ ना, इकोनॉमिक पावर के साथ साथ जब इनको रियलाइज हुआ कि हमें ना एक बेहतरीन पॉलिटिकल पावर भी बनना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया के अंदर राइवल कंपनीज भी हैं और वो हमें आराम से टेके नहीं रहने देंगी। हालांकि सेंट्रलाइज अथॉरिटी से इन्हों-, इन्होंने बड़े सारे फरमान मांगे, लेकिन जब इनको ये लगा कि हमारा रेवेन्यू जो है और हमें मिल सकता है, तो इन्होंने ये सोचा यार ये फॉर एग्जांपल मान लो शाह आलम ने या किसी ने भी इनको फरमान दिया कि तुम लोग बंगाल में रहना, तुम लोग इधर रहना, तुम लोग उधर रहना, तुम लोग मुंबई में ट्रेड करोगे, तुम लोग यहाँ करोगे। अब इनको ये लगा रेवेन्यू सिर्फ एक जगह से हम क्यों निकालें, हर जगह से भी तो निकाल सकते हैं रेवेन्यू, सिर्फ एक ही जगह पे सीमित क्यों रहे हम, रेवेन्यू निकाला तो जा सकता है अलग अलग जगह, अलग अलग जगह से। तो इनको ये लगा एक काम करते हैं, रेवेन्यू ये जो परमिशन बांटने वाला है ना, जो परमिशन बांटता है और एरियाज एलोकेट करता है, इसी को ख़त्म कर देते हैं, इसी को ख़त्म कर देते हैं। तो इन्होंने एक पहल करने की कोशिश करी बैटल ऑफ बक्सर में, शाह आलम टू को हरा दिया, इनको कॉन्फिडेंस आ गया। और मैंने इनकी आपको एक आइडियोलॉजी समझाई थी, वॉर ट्रीटी वॉर, पहले लड़ा और ट्रीटी साइन कर ली, और ट्रीटी में क्या हुआ, दीवानी राइट्स मिल गए बॉब में ट्रेड करने के लिए, बंगाल, ओडिशा एंड बिहार। कौन से बैटल से मिले? बैटल ऑफ बक्सर। और सुल्तान कौन था उस टाइम पर इंडिया का? शाह आलम।
शाह आलम टू, ठीक है। उस जमान, उन दिनों जो मर्केंटाइल ट्रेडिंग कंपनीज होती थी वो प्रॉफिट बनाती थी प्राइमरीली बाय एक्सक्लूडिंग कंपटीशन, ताकि वो they could buy cheap and sell dear. इसका मतलब क्या होता है? सस्ते में खरीदना और महंगे में बेचना, अच्छा खासा अपना मुनाफा निकाल के। सेल डियर का मतलब ये होता है अपना मुनाफा निकाल के, अपना प्रॉफिट निकाल के, अपना मार्जिन निकाल के, ठीक है। मर्केंटाइल क्या होता है? ये एक बिजनेस एंटरप्राइज होता है जो कि प्रॉफिट बनाता है primarily through trade, buying goods at cheap and selling them at higher price. यही सेम चीज है। जो रॉयल चार्टर जो था ना, मैंने अभी आपको बता दिया, देखो रॉयल चार्टर ब्रिटेन से आने वाली किसी भी कंपनी को तो रोक सकता था भारत में, क्वीन क्योंकि अलाउ नहीं करेगी, लेकिन दूसरी यूरोपियन पावर्स को कैसे रोकोगे भारत में घुसने से? तो जिस टाइम पर पहले इंग्लिश शिप्स यहां पर आते हैं और वो वेस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका से निकलते हुए केप ऑफ गुड होप तक घूमते हुए इंडियन ओशन को क्रॉस करते हुए फाइनली जब वो भारत पहुंचते हैं तो वो ये देखते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी वाले, पोर्चुगीज तो ऑलरेडी डेरा जमा कर यहाँ पर बैठे हुए हैं भारत की वेस्टर्न कोस्ट पर, और उन्होंने गोवा को अपना बेस बना रखा है। और ये सी रूट तक ना, मतलब सी रूट के जरिए ये इसलिए ही पहुंच पाए यहाँ पर, जो ब्रिटिश थे वो इसलिए ही पहुंच पाए क्योंकि 1498 में Portuguese explorer Vasco da Gama ने समुद्र का रास्ता ढूंढ निकाला था भारत तक पहुंचने के लिए। ऐसा माना जाता है कि अमेरिका की खोज में निकला था, लेकिन खोजते खोजते भारत पहुंच गया। तो by the early seventeen century Dutch भी यहां पर इंडियन ओशन में पॉसिबिलिटीज एक्सप्लोर कर रहे थे, और उसी के साथ साथ फ्रेंच ट्रेडर्स भी यहां पर आ गए, ट्रेडर्स यहां पर आ गए। और ये जो जगह है ना, ये सदर्न मोस्ट टिप थी, one of the southern, one of the, one of the southern, uh, southern tip of Africa, Cape of Good Hope. हम ये केप ऑफ गुड होप के बारे में ना पोर्चुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी के कंटेक्स्ट में पढ़ेंगे, लेकिन मैं फिर भी आपको फोटो दिखा देता हूं। ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, नीचे देखो ये दिख रहा है, ये केप ऑफ गुड होप, ये, ये वाला पार्ट, ये टिप। कई लोग इसको सदर्न मोस्ट टिप बोलते हैं NCERT वगैरह, इसमें लोगों का डिस्प्यूट चलता है, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे ना, आ, एक फोटो दिखाता हूँ मैं आपको, केप ऑफ गुड होप की टिप है, ये है यहाँ पर, जैसे अफ्रीका के आदमी यहाँ पर आए और ये है केप ऑफ गुड होप। यहाँ पे मतलब इन्होंने, अ, जो पोर्चुगीज ट्रैवलर से वहाँ पर रेस्ट लिया था। ये केप ऑफ गुड होप और यहाँ पर केप पॉइंट है। ये चीज़ें आप याद रख सकते हो, ठीक है। हाँ, मैं ये बता रहा था ये डिबेट। अब केप ऑफ गुड होप जो है, कई लोग इसको बोलते हैं कि अफ्रीका का ये सदर्न मोस्ट पॉइंट है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का सदर्न मोस्ट पॉइंट। लेकिन सदर्न मोस्ट पॉइंट तो यार ये सदर्न मोस्ट कैसे हो सकता है, तो ऊपर है, नीचे ही है, तो केप अगुलास होता है वैसे इसका आंसर। लेकिन बड़ी सारी जो बुक्स है ना वो डिस्प्यूटेड फॉर्म में पता नहीं लिख देती हैं इसको कि के, के, अ, वास्को डी गामा जो है वो वहाँ से होता हुआ, अ, southern most tip of Africa से निकला था के, केप ऑफ गुड होप। लेकिन Cape of Good Hope southern most tip तो हो ही नहीं सकती। और यहाँ पर ये एक बोर्ड लग रखा है ऐसे, अ, हम्म, हम्म, यहाँ पर ये यहाँ पर प्रॉपर इन्फॉर्मेशन है। देखो ये सब मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको ज्योग्राफिकली वाइज पता हो। देखो अब देखो इसकी बोर्ड पर जो उन्होंने सरकार ने जो वहां पर लगा रखा है क्या, the most south western point. तो देखो सदर्न टिप नहीं, सदर्न मोस्ट नहीं कहेंगे, south western most south western, मतलब ये जैसे जो साउथ वेस्टर्न में सबसे नीचे जो जगह है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, वो है ये केप ऑफ गुड होप। और ये इसके पैरेलल्स लिखे हुए हैं, जैसे हम लैटिट्यूड की बात करते हैं ना, ईस्ट इतना ईस्ट इतना साउथ, ठीक है। कुछ भी नहीं है वैसे यहाँ पर। अब वो क्या है, कपल्स को अब अकेले अकेले जगह मिल जाती है पत्थरों के पीछे कुछ रोमांस करने की, वो करने की, तो यहीं पर चले गए। कुछ है ही नहीं क्योंकि आसपास कोई दूर दर दूर दराज था कोई देखने वाला, बस ये चीज़ है। और ऐसे बच्चों को बोलते थे बेटा तुम जाकर खेलो, अभी मम्मी पापा आ रहे हैं थोड़ी देर में। तो जो प्रॉब्लम थी, problem was that all the companies were interested in buying the same thing. ये दिक्कत थी इनको जो लगी, इनको लगी चल ठीक है शुरू शुरू में क्या भिड़ना, हम कंपनी के तौर पर आए हैं, हमें भी बस एक एरिया मिल जाए, हम भी अपना व्यापार चला लेंगे। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि सेम चीज़ें खरीदना जो चाह रहे थे ना, इनको एक एरिया से दिक्कत नहीं थी, इनको प्रोडक्ट्स और रॉ मटेरियल से दिक्कत थी कि सब लोगों की नज़र एक ही चीज़ पर है। अब भारत में बहुत फाइन क्वालिटी का कॉटन और सिल्क प्रोड्यूस होता था, जिसका एक बहुत, जिसकी एक बहुत बड़ी डिमांड थी यूरोपियन मार्केट में।
इसके अलावा पेपर, क्लोव्स, कार्डमम, सिनेमम, दालचीनी, इलायची दाना, लौंग, काली मिर्च, ये सब भी बहुत ग्रेट डिमांड में थे। तो कंपटीशन जो था ना यूरोपियन कंपनीज के बीच में, इसकी वजह से जो थे प्राइजेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे जिस रेट पर ये गुड्स परचेज करे जाते, यानी कि रॉ मटेरियल्स को खरीदना ही बहुत मुश्किल हो गया था। और रॉ मटेरियल्स को खरीदना मुश्किल होना यानी कि अगर महंगे रेट पे खरीदा रॉ मटेरियल्स को तो यानी कि प्रॉफिट्स घटना, और प्रॉफिट्स घटने का मतलब होगा क्वीन की नाराजगी, क्योंकि इनको तो मैक्सिमम खुद ज्यादा से ज्यादा अर्न करना था, ये निकला हुआ प्रॉफिट जितने भी डीलिंग हुई है वो रानी को देंगे, लेकिन जब खुद का ही नहीं निकल पा रहा और रानी का भी नहीं निकल पा रहा तो फिर चार्टर तो कैंसिल हो जाएगा। इनके ऊपर इसलिए ना प्रेशर था, इसलिए ये ना रेस्टलेस थे, इसलिए ना मजे ज्यादा, मजे ज्यादा नहीं करते थे शुरू शुरू में, क्योंकि सर पर तलवार लटक रही थी कि चार्टर एक्सपायर हो जाएगा, इतना प्रॉफिट अगर वहां तक नहीं पहुंचा। तो यहां पर इनको ये रियलाइज हो गया कि देखो ऐसे ये चल नहीं सकता और हम अब हमारे जीवन में कुछ रह नहीं गया है, करो मरो वाली स्थिति है। चार्टर खत्म तो ब्रिटेन में जाकर क्या करेंगे, रोड पे झाड़ू लगानी पड़ेगी। और इस लैंड में इतना पैसा है ना कि हमारी सात सत्तर पुश्तें बैठकर खा सकती हैं, इतना पैसा हम यहां से कलेक्ट कर सकते हैं। क्वीन को तो थोड़ा सा ही देना पड़ेगा, लेकिन ये जो कमबख्त राइवल्स है ना, इनको एलिमिनेट करने की जरूरत है। तो इन्होंने सोचा भाई बहुत हो गया व्यापार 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 खेलना, अब बंदूकें और तोपें मंगवानी ही पड़ेंगी इंग्लैंड से। तो the only way the trading companies could flourish कि वो अपने राइवल जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनको एलिमिनेट कर दें, ताकि ये अपने लिए एक ऐसा सिक्योर मार्केट क्रिएट कर सकें जहां पर कोई अन्य पावर ना आ सके। तो इस चीज को एलिमिनेट करना अब कहना तो बहुत आसान है, लेकिन जो ऑलरेडी यहां पर डेरा जमा कर बैठे हुए जिनको पूरी यहाँ की ज्योग्राफी, इकोनॉमी और सोसाइटी पता है, इनके, इनको, अ, अ, जो ऑलरेडी टिके हुए लोग थे उनको हटाना, उन पावर्स को हटाना इनके लिए इतना आसान भी नहीं था। तो भयंकर युद्ध चले इनके बीच में, अन्य ट्रेडिंग कंपनीज के बीच में। तो through the seventeen and the eighteen centuries regularly हमें घटनाएं देखने को मिलती हैं कि कभी पोर्चुगीज ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जहाज डुबा दिया, कभी रूट्स ब्लॉक कर दिए, कभी इन्होंने उनके कर दिए, राइवल शिप्स को ये नहीं आने दे रहे हैं। और जो ट्रेड था it was carried on with arms and trading post पर प्रोटेक्टेड थ्रू फोर्टिफिकेशन, यानी कि इन्होंने भी जैसे पुराने जमाने में चलता था फोर्ट्स बनाए और वहां पर अपने कुछ कुछ गैरिसन्स वगैरह में आर्म्स स्टोर करवा दिए, बंदूकें, राइफल वगैरह ये सब। ये जो इनका एफर्ट था सेटलमेंट्स को फोर्टिफाई करने का और प्रॉफिटेबल ट्रेड कैरी, कैरी करने का, इनकी लोकल राजाओं के साथ बहुत भयंकर भिड़प हुई, इंटेंस कन्फ्लिक्ट हुआ। और अब कंपनी को रियलाइज हो गया, अब कंपनी को रियलाइज हो गया जो कि शुरू शुरू में यहां पर हमें बताया गया था British originally came as a small trading company and they were reluctant, हिचकिचाते थे टू एक्वायर टेरिटरीज, यानी कि पॉलिटिकल पावर नहीं, पॉलिटिकल पावर उनको नहीं चाहिए थी, सिर्फ इकोनॉमिक पावर चाहिए थी। लेकिन company therefore found it difficult कि वो अपने ट्रेडिंग फंक्शंस को पॉलिटिकल फंक्शन से सेपरेट नहीं कर सकते। पॉलिटिक्स, राजनीति तो उनको खेलनी ही पड़ेगी। यहाँ पर राजनीति इन द सेंस ऑफ कोई इलेक्शन लड़ना नहीं, बट पावर में आना और दूसरी पावर्स को यहाँ से एलिमिनेट करना, ताकि अगर revenue for example Dutch East Dutch East India Company में अगर बटा हुआ है, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी में बटा हुआ है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में अगर बटा हुआ है, पोर्चुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी में अगर बटा हुआ है, तो अब जो ये रेवेन्यू बटा हुआ है तो इनको एलिमिनेट कर कर पूरा पूरा रेवेन्यू अपना बनाया जा सकता है। क्या ये समझ में आया सारी बात? बताओ कोई डाउट है? इंट्रोडक्टरी एनालिसिस समझ में आ गई इस चैप्टर की? चल क्या रहा था? तो जब भी चार्टर वार्टर के बारे में कुछ एग्जाम्पल कुछ प्रिपेयर करो या लक्ष्मीकांत में देखो, ये सारी चीज़ें एक्स्ट्रा ऐड कर लेना, चार्टर की इंपॉर्टेंस क्या थी और कैसे चार्टर ने एक ट्रेडिंग ट्रेडिंग बेस कह रहा हूँ, इकोनॉमिक स्ट्रक्चर ले डाउन करके रख दिया था, फाउंडेशन ले डाउन करके रख दिया था ब्रिटिशर्स का इंडिया में। और ये हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि ये कैसे, ये जर्नी इनकी from trading power to to political power ये रही कैसी, ये कैसे सोच तो लिया इन्होंने कि इनको एलिमिनेट करना पड़ेगा, लेकिन कैसे। उसी कंटेक्स्ट में वेरियस वॉर्स के बारे में भी जानेंगे जो इनके दूसरे ईस्ट इंडिया कंपनी और दूसरे जो कंपनीज, फॉरेन कंपनीज थी यहाँ पर, फॉरेन पावर जो थे यहाँ पर, उनके साथ हुए। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.